तो विंटर सीजन चालू हो गया है मेरे फ्रेंड्स। आप सभी को पता है कि विंटर सीजन में काफ़ी सारे एनिमल्स को, पेट्स को कुछ कुछ दिक्कत होते हैं, उसमें हमें कुछ सावधानियां बरतनी पड़ती है। तो आज मैं जिस बात करूंगा, जिस टॉपिक में, वो है टर्टल के बारे में। टर्टल मतलब सॉफ्ट सेल टर्टल में जो पानी में रहने वाला कछुआ या टर्टल आप बोल सकते हैं, उसके खाने के बारे में कहूँगा। ओनली फोकस है आज का जो वीडियो है वो है सॉफ्ट सेल टर्टल के फूड के बारे में। तो हाय फ्रेंड्स, आ जाइए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। तो ये जो है ये है सॉफ्ट सेल टर्टल, एक पानी में रहने वाला कछुआ। ये मैं कहूँगा मेरा जो फोकस है सिर्फ इसके खाने के बारे में, तो या ये क्या खाते हैं, क्या पसंद करते हैं और इसके लिए हेल्दी डाइट और हेल्दी फूड क्या है। क्योंकि काफ़ी सारे व्यूअर्स ने मुझे कमेंट्स में बताया है कि उनका यही जानकारी उनके पास है, लेकिन वो खाते नहीं हैं ठीक से। वो तरह तरह के खाना ऑफ़र करते हैं लेकिन वो खाना छोड़ देते हैं, फिर बीमार हो जाते हैं। फिर दोस्तों आज मैं वेरी स्पेसिफिक और वेरी शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा इसके लिए। वो ये है कि इसका जो खाना है, देखिए ये है वाइल्ड टर्टल, ये पानी में रहने वाला है, ये तालाब, नदी और कोई भी झील में रहने वाला है। तो ये बिल्कुल नेचुरल खाना पसंद करता है। तो आप अगर इसको अपने गाजर, मूली, अपने रोटी, ब्रेड, चावल देंगे तो कभी नहीं खाएगा, नॉर्मल बात है। ये अपना, ये कभी ये पसंद नहीं करता नहीं। सोचिए ना, आप अगर इंसान हो, अगर आपको कोई कीड़े मकोड़े दिया जाए तो आप पसंद करेंगे क्या? तो सेम इसी के लिए भी वो इफेक्ट होता है। अगर इनको अगर खाना देना है तो इनको, इनको जो नेचुरल खाना है वो दीजिए। अगर आप, आपके लिए वो मुश्किल है क्योंकि ये खाता क्या है, ये नेचुरल नेचर में जब रहता है, वाइल्ड में, नदी, झील, तालाब में, ये खाता है अपना आ, क्या खाता है, ये खाता है अलगी खाता है, ये छोटे छोटे कीट या फिर छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जब पानी में रहने वाला है, या छोटे मछली, या पानी में जो नीचे में जो भी पत्ता या फिर वेजिटेबल प्लांट रहते हैं वो उसको खाते हैं, वो आपके लिए देना पॉसिबल नहीं है। तो सबसे बेस्ट मैं आपको बताऊंगा, आप इसको turtle food, जो ये देखिए ये है turtle food, ये जो turtle food जो इजीली अवेलेबल है आपके नियरेस्ट पेट स्टोर में, ये दीजिए। ये ये काफ़ी सारे पसंद करते हैं, मैंने खुद, मैं खुद इनको देता हूँ और ये काफ़ी टाइम से ये खा रहा है और ये बहुत ही एक्टिव और हेल्दी भी है। मैं इसको इसलिए रिकमेंड करता हूँ दोस्तों क्योंकि ये जो turtle food है ये खास कर टर्टल के लिए ही बनाया गया है और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो सारे जो है टर्टल के जो नेचुरल फूड हैबिटेट है, जो नेचुरल फूड हैबिट्स है, उसको ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। तो ये 99% श्योर है कि ये आपके टर्टल को पसंद आएगा और ये टर्टल अपना वो खाएगा भी और वो हेल्दी भी रहेगा। तो पहला चीज़ तो मैं ये आपको बताऊंगा, इसको आप खाने को लेके या टर्टल का जो भी फूड्स है उसको लेके आर एन डी मत कीजिए, क्योंकि उसको आप तरह तरह के फूड ऑफ़र करेंगे वो नेचुरली वो कभी भी नहीं खाना चाहेगा। काफ़ी लोगों ने मुझसे कहा है कि एक हफ़्ता, दो हफ़्ता, इवन वन मंथ वो कुछ भी नहीं, नहीं, नहीं खाया है। नेचुरल बात है, अगर उसको मनपसंद खाना नहीं मिलेगा तो वो नहीं खाएगा कभी भी। हाँ, अगर जान बचाने का है, अगर वो बहुत तकलीफ़ में है, भूख के मारे, चलो आपने उसको रोटी दिया या कुछ गाजर सब्जी वगैरह काट के दिया तो हो सकता है वो खा ले, लेकिन वो उसके लिए एक्चुअल में नेचुरल फीड नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आपको मैं यही कहूँगा कि अगर आपके पास टर्टल है, अगर पानी में रहने वाला टर्टल भी है या फिर एक्वेरियम टर्टल है, नेटिव टर्टल है या फिर सी टर्टल है, तो उसको आप ये turtle food दीजिए। ये turtle food का बहुत ही कम दाम है, ये छोटा वाला turtle food है, आप देख रहे हैं, ये आपके नियरेस्ट पेट स्टोर में करीबन 50 से 70 रुपये में मिल जाएगा। और इसका फ़ायदा ये है कि ये आप इसमें जो है ना वो दाना जैसा होता है, तो फ़िश फूड कोई कोई फ़िश फूड भी देता है, लेकिन मैं फ़िश फूड रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि फ़िश फूड में जो भी इंग्रेडिएंट्स है वो बिल्कुल डिफरेंस रहता है, थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। आप देख सकते हैं ये इसका एमआरपी है 145, लेकिन आपको इजीली 50 से 70 रुपये आपके अवेलेबल पेट स्टोर में मिल जाएंगे। हो सकता है कभी किसी का 10-20 रुपये ज़्यादा कम हो सकता है। और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है मैं इसके बारे में बताता हूँ, ये मैं थोड़ा क्लोज़ करता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें है white fish meal, shrimp meal, wheat flour, spirulina, ये जो हाँ यस, और है आपका calcium, magnesium, biotin, vitamin A, C etcetera etcetera. तो ये जो इंग्रेडिएंट्स है, ये इंग्रेडिएंट्स काफ़ी मिलता जुलता है उसका जो नेचुरल फूड है उसके साथ। सो, इसमें जो भी चीज़ दिया हुआ है ये उस उसका टेस्ट है, उसका कलर, उसका टेक्सचर जो है ये टर्टल पसंद करता है और ये टर्टल खाता भी है। तो ये खा भी रहा है और लगभग समझ रहे, देखिए आप, ये पूरा ख़त्म हो चुका है, थोड़ा सा बाकी है, तो आज मैं लेने जाऊंगा। प्लीज़ अगर आपके पास कोई टर्टल है, नेटिव हो, देसी हो, देसी कछुआ हो या फिर देसी कछुआ हो या फिर सी टर्टल है, तो आप इसको खाने के लिए आर एन डी मत कीजिए। उसको चावल, सब्जी, रोटी, ब्रेड वगैरह मत दीजिए। ये वो खा भी नहीं पाएगा, वो पचा भी नहीं पाएगा, डाइजेस्ट नहीं करेगा और उसका नुकसान हो जाएगा, वो बीमार पड़ जाएगा अल्टीमेटली, इस पर वो मोर्टेलिटी रेट भी बढ़ सकता है। तो यही था दोस्तों आज का जो टॉपिक है, मैंने वेरी शॉर्ट में आपको समझाने का कोशिश किया हूँ। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो टॉपिक से आपको अंदाज़ा आ गया होगा। मैं टर्टल की बात कर रहा हूँ, जो पानी वाला टर्टल, उसकी बात कर रहा हूँ। और ये जो है ये सॉफ्ट टर्टल है, ये देसी नेटिव टर्टल है। इसे रखना, ख़रीदना, बेचना मना है दोस्तों। तो मैं क्या करूँगा, एक चीज़ मैं और बता दूँ, विंटर सीजन में टर्टल जो है, क्योंकि ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल होता है, ये ठंडा खून वाला पानी प्राणी होता है, जीव होता है, तो ये इनका बदन जो है टेम्परेचर के साथ इनका भी बॉडी का टेम्परेचर रेगुलेट होता है। तो ठंडे के सीज़न में वैसे ही ये थोड़ा कम खाना पीना पसंद करता है, ये एक्टिविटी भी इनका कम हो जाता है। गर्मी के सीज़न में ये बहुत एक्टिव रहता है, लेकिन जैसे जैसे ठंडा बढ़ेगा जैसे आप जहाँ पे रहते हैं उस माहौल के हिसाब से जैसे भी उसमें ठंड का माहौल आएगा वो धीरे धीरे इनएक्टिव हो जाएगा, चुपचाप पड़ा रहेगा। हो सकता है खाना भी कम खाए, हो सकता है एक दिन दो दिन छोड़ के खाना खाए या फिर हफ्ते में एक दिन भी खाना खा सकता है। अब देख रहे हैं लेकिन ये मेरा जो टर्टल है ये कितना एक्टिव है और देखिए मज़े से धूप सेक रहा है। और ये जो मैं बता दूँ वेरी शॉर्ट में, ये जो मैंने उसके लिए टर्टल मैक्सिमम पचास रुपये खर्चा आया है और मैंने इसमें नीचे में पानी दे दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे पानी है। जब इसका मर्जी, जब इसका मन हो वो पानी में जाके स्विम करता है, खाना पीना खाता है, खेलता है। उसके बाद और ये वाला जो ऑप्शन है ये सीमेंट से मैंने बनाया है, ये सूखा है, ये हमेशा ड्राई रहता है। आप देख रहे हैं ये धूप सेक रहा है, तो ये मस्त है। तो आपको भी इसी को, और नेचर में भी ये ऐसा ही रहता है, जब उसका मन करे वो पानी में, फिर जब मन करे उसको बॉडी को सुखाना है या धूप सेकना है तो वो ज़मीन पे आके ले जाता है। तो हम मैंने भी कोशिश किया उसको एक नेचुरल हैबिटेट, उसका एक नेचुरल तरीके से उसको रखने का, ताकि वो हेल्दी रहे, वो अच्छा रहे। दोस्तों इसी तरह से आज मैं इसी में ख़त्म करता हूँ। और अगर इस वीडियो अच्छा लगा, आप अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप ज़रूर इसको लाइक कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आप अपने टर्टल को क्या खिलाते हैं ताकि मिल जाए। तो दोस्तों आज के लिए यहीं पे टाटा बाय बाय, नमस्ते। फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में एक नया इन्फॉर्मेशन के साथ। Bye bye.